Friends, maths by Sangam Mishra YouTube channel पर आप सभी का स्वागत करता हूं। दोस्तों, आज हम बात करने वाले हैं Gandhi Peace Prize 2019 एंड 20 के बारे में। आ, मार्च महीने का एक Current Affair है। दो व्यक्तित्व, जो दो हस्तियां हैं, उनको Gandhi Peace Prize for 2019 and 20 मिला है। स्क्रीन पे जैसा कि आपको दिख रहा होगा, राइट हैंड साइड में आपके ओमान के दिवंगत राजा हैं Qaboos, and left hand side में आपके हैं बांग्लादेश के राष्ट्रपिता बंगबंधु यानी कि शेख मुजीबुर रहमान। दोस्तों, आगे देखते हैं कि Gandhi Peace Prize क्या है, ये कब इसकी स्थापना हुई थी, किस किस क्षेत्रों में मिलता है। तो हम दोस्तों आगे बढ़ते हैं। जैसा कि आपको पता होगा, Gandhi Peace Prize भारत सरकार की तरफ से संस्कृति मंत्रालय की ओर से दिया जाता है। दोस्तों, अभी मैं आपके समक्ष एक क्वेश्चन रख रहा हूँ कि संस्कृति मंत्रालय के मिनिस्टर कौन हैं अभी, तो आप कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताना। तो संस्कृति मंत्रालय द्वारा Gandhi Peace Prize दिया जाता है, जिसकी स्थापना उन्नीस सौ पंचानवे में हुई थी और 2020 के लिए और 2019 के लिए दो अलग-अलग व्यक्तियों को मिला है। तो ये ध्यान रखने वाली बात है कि 2020 को 20 के लिए जो पुरस्कार जिनको मिला है वो है बांग्लादेश के संस्थापक शेख मुजीबुर रहमान, और 2019 का पुरस्कार जिन्हें मिला है वो ओमान के दिवंगत सुल्तान काबूस बिन अल सैद हैं। अच्छा, ये भी जानना जरूरी है हमारा कि यह पुरस्कार किन क्षेत्रों में दिया जाता है, क्योंकि यूपीएससी और यूपी ट्रिपल एससी या फिर यूपी पीसीएस जैसे एग्जामों में मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन में पूछ देता है। तो यह पुरस्कार मेनली राष्ट्रीयता, नस्ल, भाषा, जाति, पंथ या लिंग से परे होकर जो व्यक्ति समाज में अपना योगदान देता है उनको इसके लिए नॉमिनेट किया जाता है और मिनिस्ट्री ऑफ कल्चर के द्वारा इस पुरस्कार को दिया जाता है। दोस्तों, कुछ विशेष Current Affair के लिए हर महीने के लिए आप इस यूट्यूब चैनल से जुड़े रहें और सब्सक्राइब करें अगर अच्छा लगे तो।